Hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, अभी हाल ही में भारत के दो स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया है, तो इसलिए ये टॉपिक आपके सभी आने वाली परीक्षाओं के लिए हेल्पफुल है। तो आज के इस वीडियो में हम भारत के वे सभी स्थल देखेंगे जो यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में शामिल है। तो इसलिए वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, स्थलों को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा किसके द्वारा दिया जाता है? तो आंसर होगा यूनेस्को के द्वारा। तो देखिए, ऐतिहासिक स्थलों को यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, जिसे हम हिंदी में कहेंगे विश्व धरोहर स्थल या विश्व विरासत स्थल, तो इन्हें विश्व धरोहर स्थल का दर्जा यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। यूनेस्को की बात करें तो यूनेस्को की फुल फॉर्म होती है United Nations Educational Scientific Cultural Organisation, Hindi में कहेंगे संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन। तो इसके द्वारा ऐतिहासिक स्थलों को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा दिया जाता है। यूनेस्को की स्थापना सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुई थी और इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार तेईस में भारत में कुल कितने यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हैं? तो आंसर होगा बयालीस। तो देखिए, अभी तक भारत में ये संख्या चालीस थी, लेकिन सितंबर दो हज़ार तेईस में बढ़कर ये हो गई है बयालीस, यानी कि सितंबर दो हज़ार तेईस में भारत के दो और स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया है। तो वर्तमान में सितंबर दो हज़ार तेईस में भारत में विश्व विरासत स्थलों की संख्या है बयालीस। इन बयालीस में से चौंतीस सांस्कृतिक स्थल हैं, सात प्राकृतिक और एक मिश्रित स्थल शामिल हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर दो हज़ार तेईस में भारत के कितने स्थलों को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में शामिल किया गया? तो आंसर होगा दो। तो देखिए, सितंबर दो हज़ार तेईस में सऊदी अरब में आयोजित विश्व धरोहर समिति के पैंतालीसवें सत्र के दौरान भारत के दो स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। अब ये दो स्थल कौन कौन से हैं भारत के? तो इकतालीसवां स्थल बना है शांति निकेतन जो पश्चिम बंगाल में है, और क्रम से बयालीसवां स्थल बना है होयसल के पवित्र मंदिर समूह जो कि कर्नाटक में है। तो याद रखना है, क्रम से इकतालीसवां स्थल कौन सा है? शांति निकेतन, और बयालीसवां स्थल है होयसल मंदिर समूह जो कि कर्नाटक में है। अब देखिए, इसके बाद आगे बात करें तो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में भारत का जो इकतालीसवां स्थल है शांति निकेतन जो पश्चिम बंगाल में है, तो इसके बारे में बात करें तो देखिए, रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ एक में शांति निकेतन की नींव रखी थी। इन्होंने सिर्फ पांच स्टूडेंट को लेकर ये एक छोटा सा स्कूल खोला था। उसके बाद ये उन्नीस सौ इक्कीस में राष्ट्रीय विश्वविद्यालय बन गया था, जिसे विश्व भारती विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया गया। तो शांति निकेतन ये भारत का इकतालीसवां स्थल बना है जो कि पश्चिम बंगाल में है। इसके बाद देखिए बयालीसवां स्थल है होयसल के पवित्र मंदिर समूह जो कर्नाटक में है। तो होयसल मंदिरों का निर्माण बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के बीच में हुआ था। होयसल के पवित्र मंदिर समूह ये बेलूर, हलेबिड और सोमनाथपुरा में स्थित हैं। होयसल राजवंश की ये कभी राजधानी थी। इस राजवंश को कला और साहित्य के संरक्षक माना जाता है। तो भारत का इकतालीसवां स्थल कौन सा है यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में? शांति निकेतन। और बयालीसवां है होयसल के पवित्र मंदिर समूह। तो ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर याद रखने हैं। इसके बाद आगे बात करें तो क्वेश्चन नंबर चार है, उन्नीस सौ तिरासी में सर्वप्रथम कितने भारतीय स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया था? तो आंसर होगा चार। तो भारत के चार स्थल थे जिन्हें कि सबसे पहले भारत के लिए उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया था। अब बात करें कौन कौन से थे, तो अजंता की गुफाएं ये उन्नीस सौ तिरासी में शामिल हुई जो महाराष्ट्र में है। एलोरा की गुफाओं को भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था, ये भी महाराष्ट्र में है। आगरा का किला ये उन्नीस सौ तिरासी में शामिल हुआ जो उत्तर प्रदेश के आगरा में है। ताजमहल को भी उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया था, ये भी उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित है। प्रतिवर्ष विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है अट्ठारह अप्रैल को। तो आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में अधिकतम पाँच यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल हैं? तो आंसर ए होगा महाराष्ट्र राज्य में। तो महाराष्ट्र राज्य में सर्वाधिक पांच विश्व धरोहर स्थल हैं। कौन कौन से? अजंता की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं, एलिफेंटा की गुफा, छत्रपति शिवाजी टर्मिनस और विक्टोरियन गोथिक बे आर्ट डेको एनसेम्बल। तो ये सभी महाराष्ट्र राज्य में हैं। अब देखिए इसके बाद बात करें भारत के जो सभी बयालीस वर्तमान में यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हैं, तो इनके बारे में सभी के बारे में एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करें अजंता की गुफाएं, तो अजंता की गुफाओं को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया था। ये महाराष्ट्र राज्य में है। इनके बारे में बात करें तो यह बौद्ध शैलकृत गुफा और स्मारकों के लिए प्रसिद्ध हैं। यहाँ बौद्ध धर्म से संबंधित चित्रण एवं शिल्पकारी के उत्कृष्ट नमूने मिलते हैं। इसके बाद है एलोरा की गुफाएं, तो इन्हें भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। ये भी महाराष्ट्र राज्य में है। एलोरा की गुफाएं हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म की गुफा मंदिर के लिए प्रसिद्ध हैं। देखिए एलोरा की गुफाओं को राष्ट्रकूट वंश के शासकों द्वारा बनवाया गया था। इसके बाद है आगरा का किला, तो आगरा का किला भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में। तो आगरा का किला उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित है। देखिए आगरा का किला मुगल बादशाह अकबर ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में बनवाया था और यह यमुना नदी के किनारे बना है।
इसके बाद है ताजमहल। तो ताजमहल को भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। ये भी उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित है। इसके बारे में बात करें तो ताजमहल दुनिया के सात अजूबों में से एक है। ताजमहल को शाहजहाँ ने अपनी पत्नी मुमताज़ की याद में सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में बनवाया था। और देखिए ताजमहल के वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्ट कौन है? तो उस्ताद अहमद लाहौरी हैं। तो ये कई बार पूछा जाता है, याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट है कोणार्क सूर्य मंदिर। तो कोणार्क सूर्य मंदिर को उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया था। यह ओडिशा के पवित्र शहर पुरी के पास स्थित है और यह मंदिर कलिंग वास्तुकला की पारंपरिक शैली के लिए प्रसिद्ध है। और देखिए आप सभी जानते हैं कोणार्क सूर्य मंदिर को ब्लैक पेगोडा के नाम से भी जाना जाता है। देखिए इसका निर्माण गंग वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने तेरहवीं शताब्दी में करवाया था। इसके बाद है महाबलीपुरम के स्मारक समूह। तो महाबलीपुरम के जो स्मारक समूह यानी कि मंदिर हैं तो इन्हें भी उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया और ये तमिलनाडु राज्य में है। देखिए यह मंदिर सबसे बड़े ओपन एयर रॉक रिलीफ रथ मंदिर, मंडप और पल्लव राजवंश वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। इन मंदिरों का निर्माण पल्लव राजवंश के राजा नरसिंह वर्मन प्रथम ने कराया था। इसके बाद है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। तो आप सभी जानते हैं काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम राज्य में स्थित है और इसे उन्नीस सौ पिचासी में शामिल किया गया था और यह एक सींग वाले भारतीय गैंडे के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है। इसके बाद है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तो इसे भी उन्नीस सौ पिचासी में शामिल किया गया और ये राजस्थान राज्य में है। तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान ये राजस्थान के भरतपुर में स्थित एक आर्द्रभूमि और पक्षी अभ्यारण्य है। तो यहाँ से कई बार पूछा जाता है केवलादेव ये किस प्रकार का अभ्यारण्य है, किस लिए प्रसिद्ध है, तो ये एक पक्षी अभ्यारण्य है। देखिए इसे पहले भरतपुर पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता था। इसके बाद है मानस राष्ट्रीय उद्यान। तो मानस राष्ट्रीय उद्यान ये असम राज्य में है। इसे भी उन्नीस सौ पचासी में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में शामिल किया गया था। इसके बारे में बात करें तो देखिए यह है प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व, हाथी रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व के लिए प्रसिद्ध है। और बोडो विद्रोही गतिविधियों के कारण देखिए इस मानस राष्ट्रीय उद्यान को उन्नीस सौ बयानवे में विश्व धरोहर स्थल सूची से हटा दिया गया था, लेकिन उसके बाद दोबारा से जून दो हज़ार ग्यारह में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल कर लिया गया था। तो मानस राष्ट्रीय उद्यान को सर्वप्रथम उन्नीस सौ पचासी में शामिल किया गया था, लेकिन उन्नीस सौ बयानवे में इसे इस सूची से हटा दिया गया और दो हज़ार ग्यारह में फिर से इसे शामिल कर लिया गया था। इसके बाद आगे है खजुराहो स्मारक समूह। तो खजुराहो स्मारक समूह मंदिरों को उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया था। ये मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में है। देखिए खजुराहो स्मारक समूह मंदिरों का निर्माण चंदेल राजवंश के समय में हुआ था और यह हिंदू और जैन धर्म मंदिरों के समूह के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद है फतेहपुर सीकरी। तो फतेहपुर सीकरी को भी उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया। यह उत्तर प्रदेश के आगरा में है। देखिए फतेहपुर सीकरी को मुगल सम्राट अकबर ने पंद्रह सौ इकहत्तर में बसाया था, तो याद रखना है। इसके बाद है हम्पी स्मारक समूह। तो हम्पी स्मारक समूह को भी उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया। यह कर्नाटक में है। देखिए विजयनगर का समृद्ध राज्य हम्पी के खंडर कला और वास्तुकला की द्रविड़ शैली को दर्शाते हैं। इसके बाद है गोवा के गिरजाघर एवं कन्वेंट, इन्हें भी उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया था। अगला है एलिफेंटा गुफाएं। तो एलिफेंटा गुफाएं ये महाराष्ट्र राज्य में है। इन्हें उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया। यह हिंदू और बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है, जो भगवान शिव को समर्पित मंदिरों का एक संग्रह है। इसके बाद है महान चोल मंदिर। तो महान चोल मंदिर को उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया। ये तमिलनाडु राज्य में है। चोल मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में चोल राजाओं द्वारा करवाया गया था। इसके बाद है पडक्कल स्मारक समूह। तो पडक्कल स्मारक समूह मंदिरों को उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया। ये कर्नाटक में है। यह मंदिर परिसर वास्तुकला की अपनी चालुक्य शैली के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान। तो सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल में है। इसे उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया था। नंदा देवी एवं फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये उत्तराखंड राज्य में है और इसे उन्नीस सौ अट्ठासी में शामिल किया गया था। इसके बाद है सांची के बौद्ध स्तूप। तो सांची के बौद्ध स्तूप ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। इन्हें उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया था। नेक्स्ट है हुमायूं का मकबरा। तो हुमायूं का मकबरा नई दिल्ली में है। इसे उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया था। हुमायूं का मकबरा हुमायूं की पहली पत्नी बेगा बेगम यानी कि हाजी बेगम ने बनवाया था और हुमायूं के मकबरे के वास्तुकार हैं मिराक मिर्जा घियास, तो याद रखना है। इसके बाद है कुतुब मीनार और उसके स्मारक। तो कुतुब मीनार और उसके स्मारक ये दिल्ली में है। इन्हें उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया था। देखिए जो कुतुब मीनार है तो कुतुब मीनार को बनवाने की शुरुआत कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, लेकिन इसका जो उत्तराधिकारी था इल्तुतमिश, तो इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार को पूरा करवाया था। इसके बाद फिर फिरोज शाह तुगलक ने कुतुब मीनार की पांचवी और अंतिम मंजिल बनवाई थी, तो याद रखना है। भारत के पर्वतीय रेलवे, तो इन्हें उन्नीस सौ निन्यानवे में शामिल किया गया। देखिए भारत के पर्वतीय रेलवे में कौन कौन से रेलवे आते हैं, तो दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे जो पश्चिम बंगाल में है, कालका शिमला रेलवे ये हिमाचल प्रदेश में है और नीलगिरी पर्वतीय रेलवे ये तमिलनाडु में है।
इसके बाद है बोध गया का महाबोधि विहार। तो बोध गया का महाबोधि विहार ये बिहार में है, इसे दो हज़ार दो में शामिल किया गया था। देखिए बोध गया का जो महाबोधि विहार है यह बिहार के गया जिले में स्थित है। महाबोधि मंदिर का निर्माण लगभग दो सौ साठ ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक द्वारा करवाया गया था। देखिए बोध गया में ही गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो इसलिए बोध गया को बौद्धों के लिए सबसे पवित्र तीर्थ स्थान माना जाता है। इसके बाद है भीमबेटका रॉक शेल्टर, इसे दो हज़ार तीन में शामिल किया गया। यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। देखिए यह प्राकृतिक रॉक शेल्टर पाषाण युग शिलालेख और जो महाभारत के भीम थे तो उनके बैठने की जगह के भीतर जो रॉक पेंटिंग है तो इसके लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद है छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, इसे दो हज़ार चार में शामिल किया गया। यह महाराष्ट्र में है। इसे पहले पूर्व में विक्टोरिया टर्मिनस भी कहा जाता था। यह मुंबई का एक ऐतिहासिक रेलवे स्टेशन है और ये मध्य रेलवे का मुख्यालय भी है। नेक्स्ट है चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क, इसे दो हज़ार चार में शामिल किया गया और ये गुजरात राज्य में है। दिल्ली का लाल किला, तो दिल्ली के लाल किले को दो हज़ार सात में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया था। दिल्ली लाल किले का निर्माण शाहजहां ने सोलह सौ अड़तीस से सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी के बीच करवाया था और इसके आर्किटेक्ट यानी कि वास्तुकार कौन है तो उस्ताद अहमद लाहौरी हैं, तो याद रखना है। इसके बाद है जंतर मंतर जयपुर, जो कि राजस्थान के जयपुर में है, तो इसे दो हज़ार दस में शामिल किया गया था। जयपुर का जंतर मंतर सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित एक खगोलीय वेधशाला है। पश्चिमी घाट, तो पश्चिमी घाट को दो हज़ार बारह में शामिल किया गया। दो हज़ार बारह में यूनेस्को ने पश्चिमी घाट क्षेत्र के कई स्थानों को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया था। इसके बाद है राजस्थान के पहाड़ी किले, इन्हें दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया। इन राजस्थान के पहाड़ी किलों में चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, रणथंभौर किला, गागरोन किला, अंबर किला और जैसलमेर किले में छह राजसी किले शामिल हैं। नेक्स्ट है रानी की बाव, तो रानी की बाव ये गुजरात में है, इसे दो हज़ार चौदह में शामिल किया गया। देखिए रानी की बाव गुजरात राज्य के पाटन में स्थित एक प्रसिद्ध बावड़ी यानी कि सीढ़ीदार कुआं है। तो प्राचीन में ये जो रानी की बाव है ये भारतीय वास्तुकला का एक स्पष्ट उदाहरण है जिसका निर्माण सोलंकी राजवंश के समय में हुआ था। और आप सभी जानते हैं जो सौ रुपये का नोट है तो उस सौ रुपये के नोट के पीछे रानी की बाव की तस्वीर छपी है। इसके बाद है ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान, तो इसे दो हज़ार चौदह में शामिल किया गया। ये हिमाचल प्रदेश में है। यह उद्यान हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले के पश्चिमी भाग में स्थित है। नालंदा महाविहार, ये यानी कि जो नालंदा विश्वविद्यालय है इसे दो हज़ार सोलह में शामिल किया गया था। ये बिहार में है। देखिए नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना पाँचवीं शताब्दी में गुप्त वंश के राजा कुमार गुप्त ने की थी। प्राचीन नालंदा महाविहार के खंडरों को दो हज़ार सोलह में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया था।
कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान ये सिक्किम राज्य में है, ये दो हज़ार सोलह में शामिल हुआ था। इसके बाद है ले कॉर्बूजिए का वास्तुशिल्प कार्य, ये चंडीगढ़ में है, इसे भी दो हज़ार सोलह में शामिल किया गया। देखिए यह आधुनिक आंदोलन में उत्कृष्ट योगदान के हिस्से के रूप में विश्व विरासत स्थल के रूप में मान्यता प्राप्त है। इसके बाद है अहमदाबाद ऐतिहासिक शहर, तो जो गुजरात राज्य का अहमदाबाद शहर है इसे दो हज़ार सत्रह में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में शामिल किया गया था और अहमदाबाद शहर साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है। मुंबई का विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको एनसेम्बल, तो इसे दो हज़ार अठारह में शामिल किया गया। यह एक महान सांस्कृतिक महत्व की चौरानवे इमारतों का एक संग्रह है जो मुंबई के फोर्ट एरिया में स्थित है। नेक्स्ट है गुलाबी शहर यानी कि जयपुर। तो जयपुर को गुलाबी शहर कहा जाता है जो कि राजस्थान का शहर है। तो गुलाबी शहर जयपुर को दो हज़ार उन्नीस में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया था। इसके बाद है काकतीय रुद्रेश्वर। तो काकतीय रुद्रेश्वर इसे रामप्पा भी कहा जाता है, रामप्पा मंदिर, तो ये तेलंगाना राज्य में है। तो इस मंदिर को दो हज़ार इक्कीस में शामिल किया गया था। इसके बाद अगला है धोलावीरा। तो धोलावीरा ये एक हड़प्पा शहर है जो गुजरात राज्य में है, तो इसे दो हज़ार इक्कीस में शामिल किया गया। देखिए धोलावीरा गुजरात के कच्छ ज़िले में स्थित एक वास्तुशिल्प स्थल है। धोलावीरा में सिंधु सभ्यता के अवशेष और खंडर मिलते हैं और यह उस सभ्यता के सबसे बड़े ज्ञात नगरों में से एक था। और इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण है शांति निकेतन जो पश्चिम बंगाल में है, तो ये अभी हाल ही में सितंबर दो हज़ार तेईस में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल हुआ है। तो ये इकतालीसवां स्थल है भारत का। और इसके बाद बयालीसवां स्थल है होयसल के पवित्र मंदिर समूह जो कि कर्नाटक में है। तो ये भी सितंबर दो हज़ार तेईस में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में शामिल हुए हैं। ये दोनों अभी हाल ही में शामिल हुए हैं, तो ये दोनों जरूर याद रखने हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये थे यूनेस्को में शामिल भारत के बयालीस स्थल जो कि मैंने आपको बताए। अब चलिए आज का प्रश्न देखते हैं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आपके लिए आज का प्रश्न है, नए संसद भवन में पेश होने वाला पहला बिल कौन सा बना है? तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए इससे पहले मैंने दो हज़ार तेईस के जितने भी टॉपिक वाइज वीडियो हैं उन सभी के वीडियो बनाए हुए आपको देखने हैं, तो आपको इस वीडियो के लास्ट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप यहां से जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगा और आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।